के चलना, मरना जीना, मर के जीना, मांगने वाली चीज नहीं है मौका उसका जिसने छीना। गिरना उठना उठ के चलना, चढ़ जा अंबर जीना जीना, याद रहे ये शर्त सफर की, पीछे मुड़ के देख कभी ना। जीत का जुनून है तो हार सोचना क्यों, जब जिंदगी है एक ही दो बार सोचना क्यों। मैं परिंदा क्यों बनूं, मुझे आसमां बनना है, मैं एक पन्ना क्यों रहूं, मुझे दास्तां बनना है। मैं परिंदा क्यों बनूं, मुझे आसमां बनना है। कोई तो वजह है जो जिद पे अड़ी है ये धड़कने, यही तो मजा है किया जो किसी ने नहीं हम करें। ललकार की घड़ी है ये बेकार सोचना क्यों, जब जिंदगी है एक ही दो बार सोचना क्यों। मैं बनना है, मैं एक पन्ना क्यों रहूं, मुझे दास्तां बनना है। मैं परिंदा क्यों बनूं, मुझे आसमां बनना है।
जय अड्डा, जय जय बिहार।
नमस्कार, आदाब, प्रणाम, स्वागत है आप सभी का बिहार अड्डा में। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ सभी लोग अच्छे होंगे और हमारी इस क्लास की प्रतीक्षा कर रहे होंगे जो कि शुरू हुई है दोबारा से नए सिरे से ढेर सारी अच्छी अच्छी चीज़ों को लेकर। तो हम लोग शुरुआत करेंगे आज के सेशन की बिल्कुल फ्रेश स्टार्ट के साथ और सबसे पहले डिस्कस करेंगे हम चीज़ों को कि इसमें हमारी क्या-क्या चीज़ें होनी ज़रूरी हैं। हम जो BPSC की तैयारी कर रहे हैं, पेपर कब होने के चांसेस हैं, आगे क्या स्ट्रेटजी रहने वाली है, हम लोग तैयारी कैसे करेंगे। आज मैंने दोपहर तीन बजे आप लोगों से बात की थी एस्टेट के विषय में, अब हम बात करेंगे BPSC के विषय में। तो सभी लोग एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए क्योंकि ये सेशन बहुत ज़रूरी है हर स्टूडेंट के लिए जो BPSC संगीत शिक्षक की तैयारी कर रहा है। तो एक बार सभी तक ये सेशन ज़रूर पहुंचा दें। और फिर हम शुरुआत करेंगे अपने आज के सेशन की, जिसमें हम एक एक करके स्ट्रेटेजी वाइज चीज़ों पर बात करेंगे, है ना। EMRS के लिए सोनम मैं बिल्कुल बता दूंगी, चिंता मत करो, जैसे ही कोई भी नोटिफिकेशन आएगा आप तक पहुंचाया जाएगा, आप उसके लिए बेफिक्र रहो, आप निश्चिंत हो जाओ, मैं हूं तो फिर मैं अपने आप बता दूंगी आप लोगों को ना। खैर कोई बात नहीं, हम लोग शुरुआत कर लेते हैं आज के सेशन की। और जल्दी से एक बार सेशन को शेयर कर दो सब लोग, एक बार पहले फटाफट से सब लोग शेयर कर दो सेशन को, फिर हम लोग शुरुआत कर लें और थोड़ा सा बात कर लें चीज़ों में, है ना। शुरू करें। गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। एक बार सब लोग आ जाएं तो फिर हम एक ही बार में सेशन को शुरू करें। देखो, जैसे मैंने आपको बताया कि BPSC की TRE 3.0 और bpsc tre 4.0 दोनों की क्लास अब कंबाइंड चलेगी, ठीक है ना। दोनों की क्लास आपकी कंबाइंड चलेगी। इसी क्लास में आपको 3.0, 4.0 दोनों के लिए तैयारी कराई जाएगी, क्योंकि दोनों एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा गैप नहीं रहने वाला है, जितना कि मैं समझ पा रही हूँ। आपका 3.0 होकर निपटेगा, तब तक 4.0 का कुछ ही समय बाद नोटिफिकेशन भी आपको देखने को मिलेगा, है ना। तो हम लोग तैयारी ऐसे करेंगे कि दोनों हो जाए, है ना। चलिए, अच्छा, शुक्रिया अभिषेक, बहुत बहुत धन्यवाद ऐसा सोचने के लिए। पढ़ने के बाद आपको ऐसा महसूस होता है, यही मेरे लिए रिवॉर्ड है। आप लोग जब ये बात कहते हो ना कि नहीं आपके साथ पढ़ने के बाद हमें लगता है कि नहीं संगीत टफ नहीं है, आपके साथ पढ़ने में मज़ा आता है, आपके साथ पढ़ के चीज़ें आसान लगती हैं, आपके साथ पढ़ने में मन लगता है, तो कहते हैं ना कि इंसान को ट्रॉफी मिले, इंसान को खूब सारे प्राइजेस मिले, इंसान को खूब सारे तमगे मिले, लेकिन मैं सच कहूँ तो मुझे, मेरे लिए ये जो तमगा, ये जो प्राइज़, ये जो बाकी चीज़ें हैं, ये महत्व नहीं रखती। ये जो आपके शब्द होते हैं ना, ये जो आपके छोटे छोटे वाक्य होते हैं, यही समझिए कि आ, मेरे लिए सबसे बड़ा रिवॉर्ड हैं, है ना। एक सेकेंड, एक सेकेंड रुकना सब लोग। पांच है बालक, तीन क्यों होंगे? एक सेकेंड रुकना सब लोग, एक सेकेंड, एक सेकेंड। चलिए शुरू कर लें।
बताएंगे बंटी, उसके विषय में भी बताएंगे। अभी फिलहाल पहले बात कर लेते हैं BPSC की स्ट्रेटेजीज के लिए। देखिए, हमें तैयारी इस हिसाब से नहीं करनी है कि हम TRE 3.0 की तैयारी अलग करें, TRE 4.0 की तैयारी हम अलग अलग करें। दोनों को एक साथ मिलाकर तैयारी करके चलेंगे और एक साथ ही हम चीज़ों को करेंगे भी। तो सबसे पहले स्ट्रेटेजी पर बात करने से पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि क्या कुछ परीक्षा वरीक्षा के बारे में पता चल रहा है कि कब होगी परीक्षा। हाँ, तो बिल्कुल सबसे पहले उसी के बारे में बात कर लेते हैं कि परीक्षा का पता चले कि कब परीक्षा होगी। देखिए, BPSC TRE 3.0 की जो आपकी परीक्षा है, अगर मैं इस परीक्षा के एग्ज़ाम के बारे में बात करूं कि कब होगा, कब कंडक्ट कराया जाएगा, इस एग्ज़ाम के कंडक्ट के बारे में बात करूं कि ये कंडक्ट कब कराई जाएगी, तो ये मई के बाद होगी आपकी, है ना। हो सकता है मई के बाद जून में हो, हो सकता है मई के एंड में ही हो जाए, हो सकता है जून के एंड में हो, है ना। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है आपकी अभी कंफर्म पूरी तरीके से नहीं है कि डेट क्या होगी, पर यह ज़रूर है कि इलेक्शन के बाद होगी, तो हमें इलेक्शन तक रुकना पड़ेगा, है ना। अब जो भी परीक्षा होगी वो इलेक्शन के बाद होगी, है ना। अभी तो आपको पता ही है कि आचार संहिता लग चुकी है। अब थोड़ा सा बात करें अगर मैं, हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, अब देखो ध्यान से समझना कि हमें स्ट्रेटजी क्या रखनी है पढ़ने की और हमारी सिलेबस की स्ट्रेटजी क्या रहने वाली है। मैंने आज सुबह भी बात की थी, मतलब तीन बजे, कि आपको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन कौन से हैं जो करने हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं, कैजुअल टॉपिक जिन पर बहुत ज़्यादा ध्यान भी नहीं दोगे तो चल जाएगा काम, ये कौन से टॉपिक हैं, सबसे ज़्यादा किस टॉपिक को पढ़ना ज़रूरी है, किससे सबसे ज़्यादा आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, उससे कम कौन सा है, उससे कम कौन सा है। हाँ बिल्कुल स्टार्टिंग से पढ़ाऊंगी निशा, सारे क्वेश्चंस हम लोग टॉपिक वाइज स्टार्टिंग से करना शुरू करेंगे कल से, है ना। कल से मैं आप लोगों के लिए जो वन लाइनर लाऊंगी वो बिल्कुल ऐसे ही लेकर के आऊँगी, ठीक है। चलिए तो हम एक एक करके शुरू करते हैं। कोई बात नहीं सुजीत, छोड़ दो, उस पर ध्यान मत दो, बस अपनी बातों पर ध्यान दो, बाकी कोई क्या कह रहा है। देखो असामाजिक तत्व हर जगह होते हैं, मैं हर बालक को एक एक करके कितना भी समझाऊं, अगर उस बालक के भीतर सच में समझदारी है तो वो ऐसे काम नहीं करेगा, और अगर लगातार करता रहा तो मुझे मजबूर होकर कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, है ना। चलो तो बात कर लेते हैं थोड़ी सी। यहाँ पर हम लोग बात करेंगे स्ट्रेटजी के विषय में। सबसे पहले मैं बात करूंगी आपसे स्ट्रेटजी से पहले सिलेबस के विषय में। तो पहले सिलेबस जान लेते हैं कि सिलेबस क्या है इसका। देखो सिलेबस आपका एस्टेट से थोड़ा ज़्यादा है। अगर मैं EMRS की बात करूं तो उसमें भी मैं थोड़ा दोनों के बात कर लेती हूँ, BPSC की भी और EMRS की भी, है ना। BPSC और EMRS दोनों के सिलेबस और दोनों के एग्जाम पैटर्न पर बात कर लेती हूँ। देखो BPSC का जो आपका सिलेबस है वो सेम है, जो BPSC का है वही आपका EMRS का भी है, है ना। सिलेबस सेम है, बस एक चीज़ का अंतर है दोनों के बीच में, क्या कि भाई ये जो आपका EMRS का पेपर आएगा ये थोड़ा सा मॉडरेट होता है, ये पेपर आपको थोड़ा मॉडरेट दिखाई देगा, ये इजी टू मॉडरेट होगा, ये पेपर आपका इजी टू मॉडरेट रहने वाला है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है, हमें किस पर ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरत है, हमें EMRS पर ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरत है या BPSC पर, ये आपके ऊपर निर्भर करेगा आप किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो। अगर आप EMRS की तैयारी कर रहे हो तो EMRS पर फोकस करो, अगर आप BPSC की तैयारी कर रहे हो तो बीपीएस, BPSC पर फोकस करो, और अगर आप दोनों की तैयारी कर रहे हो तो EMRS पर फोकस कर लो, दोनों हो जाएंगे आपके, है ना। तो मैं इसी हिसाब से लेकर के चलूँगी कि आपका EMRS भी निकल जाए, आपका BPSC भी क्वालिफाई हो जाए, आपको दोनों चीज़ें एक ही जगह पर मिल जाएँ। मेरी पूरी कोशिश ये रहेगी, क्योंकि इस बार BPSC के एग्ज़ाम का भी टफ होने का चांस थोड़ा ज़्यादा है, बच्चे ज़्यादा हैं, सीट बच्चों के हिसाब से कम है, सीट कम नहीं है, बच्चों की तुलना में सीट कम है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का पहले भी सिलेक्शन हो गया है ना। तो उस हिसाब से देखें तो नए बच्चे जुड़े हैं, नए बच्चे जिन्होंने एस्टेट पास किया था वो इस बार जुड़ गए हैं, है ना। तो ऐसे करके धीरे धीरे अगर मैं बात करूं तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी इस बार पिछली बार से, है ना। तो अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं हम लोग किस पर, कि भाई सिलेबस क्या रहने वाला है। मैं सिलेबस दोनों के हिसाब से बताते हुए चलूँगी। सिलेबस में आपके राग रहेंगे, ताल रहेंगी, लयकारी रहेगी, ग्रंथ रहेंगे, है ना, और संगीतज्ञों का, आ, ग्रंथकारों का परिचय रहेगा, है ना, ग्रंथ रहेंगे और संगीतज्ञों का जीवन परिचय रहेगा, संगीतज्ञों का जीवन परिचय रहेगा। इसके अलावा आपके आ, आ, उप, जितने भी आपके सम्मान हैं वो रहेंगे सारे, सम्मान एवं उपाधियाँ ये आपको तैयार करनी है, ठीक है, सम्मान एवं उपाधियाँ रहेंगी आपकी। इसके अलावा और क्या-क्या रहेगा अगर मैं बात करूं तो आपको देखने को मिलेंगी लयकारी हो गई, ताल हो गई, राग हो गए, इतिहास रहेगा। अब इतिहास तीन हिस्सों में बंटकर आएगा, प्राचीन, मध्य और आधुनिक, ठीक है। इतिहास के आपको तीनों फेज पढ़ने हैं, प्राचीन भी, मध्य भी और आधुनिक भी। और अगर मैं बात करूं प्राचीन की, तो प्राचीन भी आपको तीन हिस्सों में, वही आपका पहले वैदिक काल आ जाएगा, उसमें रामायण भी, महाभारत भी, वेद पुराण भी, सारी चीज़ें आ जाएंगी। उसके बाद फिर आपका संदिग्ध काल, फिर उसके बाद भरत काल। मध्यकाल में आपका पूर्व और उत्तर मध्यकाल। पूर्व मध्यकाल जिसे आप जानते हो किसके नाम से, प्रबंध काल के नाम से, और उत्तर मध्यकाल जिसे आप जानते हो किसके नाम से, इसे आप जानते हो विकास के काल के नाम से। फिर आधुनिक काल आपको पढ़ना है, तो इतिहास पूरा पढ़ना है। इसके अलावा कर्नाटकी संगीत पढ़ना है, इसके अलावा पाश्चात्य संगीत पढ़ना है, इसके अलावा एक नई चीज़ जो आपको इसमें पढ़नी है वो क्या है कि आपको विश्व संगीत, विश्व संगीत के विषय में जो बहुत मूल बातें हैं, मूल बातें, मूल बातें जैसे कि कहाँ कौन सा वाद्य प्रसिद्ध है, कहाँ पर किस प्रकार का संगीत प्रसिद्ध है, इस तरह की चीज़ें भी आप लोगों को थोड़ा-थोड़ा मैं कराते हुए चलूँगी, ठीक है। इसके अलावा कर्नाटकी संगीत हो गया, पाश्चात्य हो गया, विश्व संगीत की मूल बातें हो गई, इतिहास हो गया, ग्रंथ हो गए, संगीतज्ञों का जीवन परिचय हो गया, सम्मान एवं उपाधि हो गई, ताल हो गई, लयकारी हो गई, राग हो गए। कुछ बचा क्या? हाँ बिल्कुल बचा है, अभी अभी बचे हैं आपके, अच्छा ग्रंथ हो गए, ठीक है, आम, और हो गए आपकी कर्नाटकी एवं कर्नाटकी एवं हिंदुस्तानी संगीत का तुलनात्मक अध्ययन, ये हमें अच्छे से करना है, ठीक है। और बता रही हूँ, देखो इसको आप लिख लोगे तो ज़्यादा बेनिफिट रहेगा, लिखने से ये रहेगा आपके दिमाग में रहेगा कि आपको क्या-क्या पढ़ना है। बिल्कुल नहीं अनुष्का, मैंने कल इसके बारे में बताया था कि EMRS के लिए ना सी टेट चाहिए ना एस टेट चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ ग्रेजुएशन चाहिए, बीपीए हो, बीए म्यूजिक हो, या फिर आपका बीएम हो, मतलब बी म्यूजिक हो, बैचलर्स इन म्यूजिक, ठीक है, तीनों में से कोई भी हो चलेगा। लेकिन इसके अलावा अभी कोई एलिजिबिलिटी का पूरी तरीके से जानकारी नहीं है। पिछली बार प्रभाकर या उसके जो समतुल्य ऐसी डिग्रियां हैं उनको मान्यता नहीं दी गई थी। इस बार अभी कुछ भी कहना तब तक संभव नहीं है जब तक कि आप लोगों का ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आ जाता, ठीक है। तब तक आपको धैर्य रखना होगा, उसके बाद जो भी चीज़ें होंगी मैं आपके साथ शेयर करूंगी, ठीक है। चलिए, तो ये चीज़ें हो गई। और कौन-कौन सी चीज़ें हैं हमारी जो करनी है हमें? कर कर्नाटकी संगीत आ गया, पाश्चात्य संगीत आ गया, विश्व संगीत की मूल बातें आ गई, कर्नाटकी हिंदुस्तानी संगीत का तुलनात्मक अध्ययन आ गया। और हमारा क्या बचता है? कुछ ऐसा नहीं होना चाहिए जो बच जाए। हाँ, सांग सांगीतिक शब्दावली आ गई, ठीक है, सांगीतिक शब्दावली आ गई, ठीक, सांगीतिक शब्दावली आ गई हमारी। इसके अलावा अगर मैं बात करूं आपके और चीज़ों की तो देखिए उपनाम आ जाएंगे। हाँ, वाद्यों का परिचय आएगा, वाद्यों का विस्तृत परिचय करना है, संक्षिप्त नहीं, विस्तृत परिचय करना है वाद्यों का। अब इसमें वाद्य कौन कौन से पढ़ने हैं आपको? सितार का करेंगे हम लोग, तबले का करेंगे हम लोग, पखावज का करेंगे हम लोग, और वीणा के प्रकार पढ़ लेंगे थोड़े बहुत जो हमारे इतिहास से संबंधी हैं वो पढ़ लेंगे, ठीक है ना। और इसके अलावा हम कर लेंगे, वीणा आ गई, तानपुरा आ गया, तानपुरा अच्छे से कर लेंगे। ये तो हमें बहुत अच्छे से करने हैं, सितार, तबला, पखावज, वीणा, तानपुरा, ये तो बहुत अच्छे से। और बाकी जो बचे हुए वाद्य हैं, अन्य वाद्यों का संक्षिप्त परिचय, ठीक है।
अन्य वाद्यों का प्रकार एवं संक्षिप्त परिचय पर प्रकाश डालना है ना, संक्षिप्त परिचय, ये आप लोगों को कुछ ऐसे करना है, ठीक है। और बता रही हूँ पल्लवी, ये क्लास आपकी कल से शुरू हो जाएगी। प्रीवियस ईयर के साथ मैं शुरुआत करूंगी, प्रीवियस ईयर आपके कराने शुरू करूंगी धीरे धीरे करके। EMRS भी और BPSC भी, दोनों का साथ साथ क्लास चलेगा। सात बजे ही आपकी क्लास होगी, क्लास का टाइम चेंज नहीं होगा। हाँ, ये ज़रूर है कि मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं आप लोगों को एक एक चीज़ कराते हुए चलूँ, इसमें कोई भी चीज़ छोड़ूंगी नहीं, ठीक है ना। चलिए और देख लेते हैं इसके अलावा और आपका क्या क्या आ जाएगा। हाँ, कौन से राग का कौन रचनाकार है, रागों के रचनाकार, इसके बारे में आ जाएगा, है ना। रागों एवं अन्य गायन विधाओं का विकास कैसे हुआ है, ये आपको अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। संगीत के मूल अथवा आधार परिप्रेक्ष्य, जो जो संगीत की मूल चीज़ें हैं, जैसे नाद हो गई, ध्वनि हो गई, स्वर हो गए, श्रुति हो गई, सारी चीज़ें आपको अच्छे से करनी है, ठीक है ना। इसके अलावा क्या करना है, सारणा चतुष्टयी, ये आपको अच्छे से पढ़ना है, है ना। हमें संवाद, स्वर संवाद के बारे में पढ़ना है। स्वर संवाद क्या होता है, इसको हमें अच्छे से करना है। मैं सारा सिलेबस इसलिए लिखवा रही हूँ, ये TRE 3.0 का भी और 4.0 का भी, दोनों का सिलेबस है, EMRS का भी सिलेबस है, ठीक है ना। जो जो यहाँ लिखवा रही हूँ, ध्यान रखना कि इससे बाहर कुछ नहीं आएगा जितना लिखवा रही हूँ, ठीक है। ये हो गया। इसके अलावा आपका रागों का समय सिद्धांत आपको यहाँ देखने को मिलेगा। रागों का समय सिद्धांत, कौन सा राग कब गाया जाता है, इस सब के बारे में आपको अच्छे से जानना है, ये आपको जानना ज़रूरी है, ठीक है ना। और अगर मैं बात करूं आपकी घराना परंपरा की, तो आपको घराना परंपरा अच्छे से पढ़नी है पूरी, घराना परंपरा। अच्छा, इसमें कौन कौन से घराने पढ़ लेना, इसमें हमें पढ़ने हैं तबले के घराने देख लेंगे, पखावज के घराने देख लेंगे और गायन के घराने देख लेंगे। गायन में ध्रुपद की भी बात हो जाएगी यहीं पर, और ख्याल गायकी की भी बात हो जाएगी। जो भी ज़रूरी है वो सारे के सारे हम नज़र मारेंगे सब पर, कुछ भी छोड़ेंगे नहीं, ठीक है ना। इसमें जो जो हो जाएगा वो सारी चीज़ें हम लोग करेंगे। देखिए, इंटरव्यू है नहीं है, बाकी चीज़ें उस पर अभी चर्चा का वो विषय नहीं है। अभी चर्चा का विषय जो है हमें उस पर ध्यान देना है, वो हमारे लिए ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है ना। उसे लयकारी कहते हैं मनीषा, उसको लयकारी कहते हैं बच्चे, वो मैंने लिखवा दिया है, ठीक है।
चलो और देख लेते हैं, घराना परंपरा से प्रश्न हो गए। इसके अलावा आपका उपनाम वाले प्रश्न मैंने करा दिए, रागों से संबंधित करा दिए, गायन शैली से जुड़े हुए करा दिए, है ना, वाद्य यंत्र वाले करा दिए। देखो आपको नृत्य से संबंधी जानकारी भी थोड़ी सी रखनी है, नृत्य संबंधी प्रश्न। अब ये नृत्य संबंधी प्रश्न कौन से हैं, इसमें शास्त्रीय और लोक दोनों आ गए, लोक और शास्त्रीय दोनों नृत्य। और ये भारत के संदर्भ में बात हो रही है, केवल बिहार के संदर्भ में बात नहीं हो रही है। बिहार के तो करेंगे ही, भारत के भी करेंगे, ठीक है, क्योंकि EMRS में और BPSC में दोनों में भारत के आएंगे और बिहार में बिहार के भी आएंगे, ठीक है। और देखो इसके अलावा आपको क्या करना है, लोक संगीत और चित्रपट संगीत, थोड़ी सी जानकारी इसकी भी रखनी है, क्योंकि देखो प्रश्न आया था कि कौन सी फिल्म थी जिसमें आ, मतलब जिसमें आपके बड़े गुलाम अली खान साहब ने अपना मतलब अपनी आवाज़ दी थी, नाम पूछ लिया, अब पता चला कि कौन सी फिल्म है, अब नहीं याद हो आपको, तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को पढ़नी है। हाँ बालक, तीन साल म्यूज़िक वाले ही भर सकते हैं EMRS का फॉर्म, जिन्होंने तीन साल तक अपना म्यूज़िक का ग्रेजुएशन किया हो, ठीक है, वही भर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा, आपको ये सारी चीज़ें करनी है। आपने सिलेबस देख लिया, ये देखिए ये ये हमारा सिलेबस है। अगर किसी को इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हैं, मैं एक एक करके पेज कर रही हूँ आपके, मैं पाँच तक गिनती गाऊंगी, स्क्रीनशॉट लेना है। One two three four five, अगला page one two three four five, अगला page one two three four five, ठीक है। तो ये हमारा सिलेबस हो गया। आप लोगों को आशा कर रही हूँ सिलेबस समझ में आ गया होगा। आ गया सबको सिलेबस समझ में? किस किस को सिलेबस समझ में आ गया कि नहीं भाई सिलेबस जो है हमें समझ आ गया है ना? बिल्कुल बालक, देखो चित्रपट संगीत के बहुत ज़्यादा मैंने अभी आप लोगों को कैटेगरी नहीं बताई, very very important, important, casual, जिसके आने की संभावना मतलब थोड़ा थोड़ा हो सकता है, नहीं हो सकता है, बहुत कम संभावना है, ऐसी चीज़ें है ना। तो इस तरह के क्वेश्चंस मैं आप लोगों को कराऊंगी, चिंता मत करो, यहीं पर कराएंगे हम लोग इसको, यूट्यूब पर ही करेंगे ऐसे क्वेश्चंस को, और यूट्यूब से जुड़ी हुई सारी चीज़ें हम लोग करेंगे ही, वो तो क्वेश्चंस तो मैं आप लोगों को कराऊंगी, है ना। चलो अब देखो, नहीं बिल्कुल होगी अंकु, EMRS की और BPSC की क्लास आपकी एक ही साथ होगी। एस्टेट और BPSC के साथ ही मैं आपको EMRS का भी सिलेबस कवर कराऊंगी। हाँ, उसके लिए अगर अलग से मुझे कुछ कराना हो थ्योरी में तो बात अलग है, लेकिन फिलहाल तो ऐसा ही होगा, क्वेश्चन सबके एक जैसे होंगे, ठीक है ना। चलिए तो अब शुरुआत कर लेते हैं आगे की चीज़ों की। ये तो हो गया आपका पूरा का पूरा सिलेबस, ठीक है। अब देख लेते हैं हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं चलिए अब थोड़ा स्ट्रेटेजी पे बात हो जाए कि स्ट्रेटेजी क्या रहेगी, ठीक है ना। थोड़ा स्ट्रेटेजी पर बात हो जाए कैसे आप लोग तैयारी करोगे। तो हमें तीन जोन बनाने हैं, पहले ग्रीन जोन, दूसरा आपका ब्लैक जोन और तीसरा आपका रेड जोन, ठीक है ना। अब देखो सबसे पहले बात करेंगे किसके बारे में, सबसे पहले बात करेंगे हम रेड जोन के बारे में। आपको कौन सी चीज़ें सबसे पहले पढ़नी है, ठीक है। सबसे पहले रेड जोन के बारे में बात कर लेते हैं, मतलब जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जिनसे सबसे ज़्यादा चीज़ें आने की संभावना है, वो सबसे पहले तो आपके राग एवं परिचय हो गया, यहाँ से तो समझो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे। और इसी में आपका इंक्लूड है समय सिद्धांत, समय सिद्धांत और राग परिचय एक साथ आएगा, ठीक है ना। तो अगर मैं राग एवं परिचय की बात करूं तो इसमें आपको सारी चीज़ें करनी है, ठीक है। राग से जुड़ी हुई जो भी चीज़ें हो सकती हैं, चाहे वो बंदिश हो, चाहे वो ख्याल हो, चाहे वो आपका छोटे बड़े ख्याल के बारे में हो, चाहे राग के समय के बारे में हो, चाहे राग के वादी विवादी संवादी अनुवादी, या फिर राग का आ, आपका गायन समय क्या है, या संप्रकृति क्या है, या फिर उसके न्यास के स्वर क्या हैं, हर तरह की इंफॉर्मेशन आपको यहीं पर गैदर करनी है, एक साथ इकट्ठी करनी है, ठीक है। इसके अलावा दूसरा टॉपिक क्या हो जाएगा, वो है हमारा ताल, ताल एवं उनका संपूर्ण परिचय, ठीक है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, इसमें आपकी लयकारी भी इंक्लूड होगी, लयकारी भी इसी में आ जाएगी। अच्छा, इसमें ताल की लयकारी भी आएगी और ताल की लयकारी के साथ साथ जो नॉर्मल लयकारी होती है, आड़ कुआड़ बियाड़ पूछ लेते हैं, ये सब इसी के भीतर आ जाएगा, ताल एवं उनके संपूर्ण परिचय में ही, ठीक है। हम इसको यहीं पर क्लियर करेंगे। इसके अलावा तीसरा जो इंपॉर्टेंट हो जाएगा हमारा, वो हो जाएंगे सांगीतिक ग्रंथ। सांगीतिक ग्रंथों में आपके लेकर आपके वेद से, मतलब सामवेद से, उसके बाद तमिल संगीत हो, उसके बाद कर्नाटकी संगीत हो, हिंदुस्तानी संगीत हो, फिर आपका प्राचीन काल हो, मध्यकाल हो, आधुनिक काल हो, जितने भी ग्रंथ इंपॉर्टेंट हैं आधुनिक काल तक के सारे ग्रंथों के ग्रंथकारों के नाम, उन ग्रंथों का समय अगर इम्पॉर्टेंट है तो जिस जिसका इम्पॉर्टेंट है उसी का हम समय पढ़ेंगे, कब वो लिखे गए हैं। इसके अलावा उन ग्रंथों की महत्वपूर्ण बातें, अब इसमें देखो कौन कौन से सांगीतिक ग्रंथ ऐसे हैं जो हमें पढ़ने हैं, तो अगर मैं उन पे बात करूं कि कौन कौन से सांगीतिक ग्रंथ पढ़ने हैं, तो देखो सबसे पहले तो हमें नाट्यशास्त्र तैयार करना है, ठीक है, नाट्यशास्त्र हमारा तैयार होना चाहिए। दूसरा हमारा बृहद देशी के बारे में हमें बिल्कुल सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है, जो ज़रूरी चीज़ें हैं। तीसरा संगीत रत्नाकर के बारे में हमें चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। चौथा श्री मल्ल लक्ष्य संगीतम के बारे में हमें पता होना चाहिए।
ठीक है। इसके अलावा हमें आ, और पता होना चाहिए जो महत्वपूर्ण ग्रंथ हो जाएंगे संगीत पारिजात, संगीत पारिजात, और एक हो जाएगा आपका चतुर्दंडी प्रकाशिका, ठीक है। इन ग्रंथों के बारे में हमें संक्षेप में जो मेन मेन चीज़ें हैं वो अच्छे से अलग से पढ़नी है, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा। अब ये आप लोगों को अच्छे से मतलब तैयार करने हैं, ये ग्रंथ हैं जो आपको अच्छे से तैयार करने हैं, इसमें आप लोगों को पढ़ना ही पढ़ना है चीज़ों को, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसके अलावा, सांगीतिक ग्रंथों के अलावा आपके जितनी भी घराना परंपरा है, घराना परंपरा में आपके बिहार के घराने भी हम लोग करेंगे और जो मेन घराने हैं हमारे यहाँ के वो भी करेंगे, और तबले पखावज के घरानों में सबके नाम आपको पता होने चाहिए, ठीक है ना। तो ये आप लोगों को अच्छे से तैयार कराना है। घराना परंपरा में क्या क्या आ जाएगा, तो देखो घराने परंपरा में आपकी ख्याल गायकी के घराने, और आपको करना है तबले के घराने, और आपको करना है पखावज के घराने, और आपको करना है बिहार के घराने। बिहार में मुख्य रूप से तो ध्रुपद के घराने हैं, ख्याल ख्याल गायकी के लिए बहुत ज़्यादा नहीं है, ध्रुपद के ज़्यादा हैं, ठीक है। अब ये हो गया। इसके अलावा आपका क्या क्या हो जाएगा और, तो हम लिख लेते हैं, ये हो गया। आगे हमारा जो इम्पोर्टेंट टॉपिक इसमें बनता है वो हो जाएगा हमारा संगीत का इतिहास। अब इस इतिहास में ज़्यादा प्रश्न कहाँ से बनते हैं, तो देखो ज़्यादा प्रश्न बनेंगे आपके मध्यकाल से, और अगर बनने के चांसेस हैं तो रामायण महाभारत से बन सकते हैं EMRS में, रामायण या महाभारत या फिर वेद, या फिर आपके वेद हो जाएंगे, ठीक है, वैदिक काल समय। तो वैदिक काल के समय में जो आपका सामगान वगैरह था उस सब की बात हो रही है, तो ये आपको थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ना है। अगर मैं बात करूं बिल्कुल आधुनिक काल की, तो आधुनिक काल में बहुत ज़रूरी चीज़ें नहीं हैं जो मतलब मैं ऐसे कहूँ कि अलग से इतिहास में प्रश्न आएंगे, ठीक है ना। चलो तो ये हो गया। और देखो इसके अलावा क्या हो जाएगा और हमें क्या क्या तैयार करना है। इसके अलावा हमें वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में तैयार करना है हमारा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में हो जाएगा हमारा कर्नाटकी संगीत एवं हिंदुस्तानी संगीत का संगीत की तुलना, इसका तुलनात्मक अध्ययन।
ठीक है, हमें तुलनात्मक अध्ययन पे ज़्यादा फोकस करना है, है ना, जितना भी है हमारा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, नहीं देखो हमें पूरे घराने नहीं पढ़ने हैं, आप सोच रहे हो हमें पूरे घराने पढ़ रहे हैं, नहीं, थोड़ा थोड़ा जानकारी है, मोटी जानकारी जो हमें क्वेश्चंस के माध्यम से करनी है, ठीक है ना। और देखो कर्नाटकी और हिंदुस्तानी संगीत का तुलनात्मक अध्ययन क्यों जरूरी है? कर्नाटकी संगीत को अलग से पढ़ लो, वो मतलब वो तो पढ़ना ही है, लेकिन उसमें जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो सिर्फ यही है कि दोनों का तुलनात्मक अध्ययन। जैसे मान लो हंसध्वनि राग के बारे में पूछ ले, या कोई और राग ऐसा, या कोई और चीज़ें जो दोनों में कॉमन हो या दोनों में अलग हो या तालों में अलग हो, तो इस तरह की चीज़ें आप लोगों को तैयार करके चलनी है। ये BPSC के लिए भी ज़रूरी है, ये EMRS के लिए भी ज़रूरी है, है ना, दोनों के लिए है। और देखो इसके अलावा आपको क्या तैयार करना है, पाश्चात्य संगीत की, पाश्चात्य संगीत में केवल सांगीतिक शब्दावली ज़रूरी है। सांगीतिक शब्दावली, सांगीतिक शब्दावली मतलब ये फला साइन किसका है, है ना, फला फला स्वर का नाम क्या होता है, या फला फला जो आपकी वो थी स्वरलिपि पद्धति थी वो कैसे, इन चीज़ों पर ज़्यादा जोर देना है हमें, ये ज़्यादा पूछने की संभावना है। या फिर जैसे मान लो कि स्केल्स होते हैं वहाँ पर अलग अलग, है ना, तो क्रोमेटिक स्केल हो गया, या फिर आ, आपका मतलब तरह तरह के पेंटाटोनिक हो गया, हेक्साटोनिक हो गया, इस तरह के जो स्केल्स होते हैं सारे स्केल के बारे में आपको अच्छे से करना है, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा, ये आपको तैयार करना है पाश्चात्य संगीत में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको नहीं छोड़नी है, है ना। चलो और देखते हैं इसके अलावा आपको क्या पढ़ना है। इसके अलावा हमारा कुछ बच तो नहीं गया ना, राग हो गया, ताल हो गया, लयकारी हो गई, इसी में सांगीतिक ग्रंथ हो गए हमारे, घराना परंपरा हो गई, और घराना परंपरा में हमारा इतिहास हो गया, और इसके अलावा कर्नाटकी संगीत हो गया, तुलनात्मक अध्ययन हो गया, पाश्चात्य संगीत हो गया। और एक चीज़ और इसमें और क्या इम्पोर्टेंट है, ठीक है, वो भी देख लेती हूँ मैं। देखो इसमें और मतलब बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो टॉपिक हो जाएगा वो हो जाएगा आपके वाद्य यंत्रों के प्रकार, केवल और केवल वाद्य यंत्रों के प्रकार के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो वाद्यों का वर्गीकरण, अब वाद्यों का वर्गीकरण मतलब उनके प्रकार। अब इसमें आप ना शुरू से लेकर एंड तक सारी चीज़ें पढ़ेंगे, जैसे कि प्राचीन काल के वाद्य उठाइए जो बहुत प्रचलन में नहीं है, या कोई लोक वाद्य पूछा जा सकता है जो बहुत प्रचलन में नहीं है, इस तरह के प्रश्न आपके सामने औचक आएंगे, तो ऐसे प्रश्न आने की संभावना है, है ना, ये हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मैंने सारे टॉपिक में से सिर्फ वही चीज़ें बताई हैं जो आपको मूल रूप से पढ़नी है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट का मतलब ये होता है कि आपको उनमें से कौन कौन सी चीज़ें चुनकर पढ़नी है, पूरे टॉपिक पर उतना फोकस नहीं करना है, समझ रहे हो ना। इस पे पूरे, अब मैं आपसे कहूँ कर्नाटकी संगीत पूरे पूरे कर्नाटक, मैंने तो कर्नाटकी संगीत आपको छः सात दिन पढ़ाया लगातार, खूब सारा कर्नाटकी संगीत, तो क्या सारा पढ़ना है? नहीं, केवल तुलनात्मक अध्ययन पे ज़्यादा ध्यान देना है ना। अगर मैं बात करूँ पाश्चात्य पाश्चात्य संगीत तो मैंने बहुत बड़ा पढ़ाया आपको, चार पाँच दिन छः दिन लग गए थे मुझे कराने में, तो क्या सारा पढ़ना है? नहीं, सिर्फ और सिर्फ हमको सांगीतिक शब्दावली पर ध्यान देना है वहाँ, ठीक है ना। अगर मैं बात करूँ वाद्यों के वर्गीकरण की, तो क्या सारे वाद्यों के बारे में पढ़ना है? बिल्कुल अच्छे से पढ़ना, हाँ, अलग अलग टॉपिक हो गए तो कैसे अनेक उनके जो अनेक अनेक प्रकार हैं उनके बारे में ज़्यादा पढ़ना है आप लोगों को। तो ऐसी चीज़ें जिनमें आप लोगों को इस तरीके से काम करना है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगी, ऐसे आपको ज़्यादा तैयार करना है। सबको क्लियर हो रहा है ना मैं क्या बता रही हूँ, है ना? क्लियर हो रहा है सबको? क्लियर हो रहा है ना सबको क्या क्या तैयारी करनी है? तो ये हो गया, ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो आपको तैयार करने हैं। बाकी जो भी बचा वो सब मॉडरेट है, मतलब वो सारे इंपॉर्टेंट तो हैं लेकिन उतने इंपॉर्टेंट नहीं है जितने ये हैं। यहाँ से आपको ऑन एन एवरेज पैंसठ से सत्तर परसेंट क्वेश्चंस मिल जाएंगे, केवल जितने टॉपिक मैंने बताया इन्हीं टॉपिक्स से। तो अगर आपने ये टॉपिक अच्छे से तैयार कर लिए तो लगभग आधे से ज़्यादा सिलेबस आपका कवर हो गया है, अगर आपने सिर्फ ये टॉपिक तैयार कर लिए हैं। बाकी बचे हुए टॉपिक्स जो हैं, रिमेनिंग जितने भी टॉपिक आपके होंगे, रिमेनिंग आपके जो भी टॉपिक्स हैं वो सारे के सारे मॉडरेट हैं, है ना, चाहे फिर वो आपके बाकी कोई भी हो, ठीक है ना। तो इस पे आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, थोड़ा सा। सबको यहाँ तक क्लियर हुआ? अब देखो आपको पढ़ना कैसे, कहाँ से शुरू करना है, आपको पढ़ना शुरू करना है। अच्छा एक चीज़ और, अगर कोई इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहता है तो ले सकता है, मैं बता दूं ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको पढ़नी है, तो स्क्रीनशॉट ले लो भाई, ठीक है। ले लिया स्क्रीनशॉट सबने? ले लिया सबने स्क्रीनशॉट? ले लिया? जल्दी से बताओ। ये वाला स्क्रीनशॉट ले लिया? ये ले लिया सबने स्क्रीनशॉट? चलो बहुत बढ़िया, अब आगे बढ़ते हैं।
अब बात आती है कि आपको पढ़ना कैसे शुरू करना है। सबसे ज़्यादा परेशानी की बात ये होती है कि कहाँ से शुरू करें। अगर कोई बालक बिल्कुल बिगिनर है, मतलब एकदम शुरू से पढ़ना चाहता है, चाहे आप डीएसएसबी की तैयारी कर रहे हो, क्योंकि डीएसएसबी का पेपर भी अभी बाकी है, टीजीटी म्यूजिक का जो पेपर है वो अभी बाकी है, है ना, तो वो पेपर आपका बाकी है, उसके लिए चाहे आप तैयारी कर रहे हो, चाहे आप आने वाले EMRS के लिए तैयारी कर रहे हो, चाहे BPSC के लिए तैयारी कर रहे हो, चाहे आप तैयारी कर रहे हो बिहार के एस्टेट के लिए, चाहे आप अन्य मान, मान लो आपको ये भी नहीं देना हो केवीएस या एनवीएस या कोई और परीक्षा भी देनी हो, या अभी यूपी में आपके फॉर्म आने वाले हैं म्यूजिक के, पता है आपको म्यूजिक की वैकेंसीज अभी आपकी यूपी में भी आनी है। जैसे यूपी में एग्जाम की मतलब घोषणा होगी तभी आपको ये भी मिलेगा, ठीक है ना। तो ये सारी की सारी चीज़ें, जितनी भी चीज़ें आप देख रहे हो, जितनी भी चीज़ें आपके सामने आ रही हैं, इन सब में सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि अगर आप बिल्कुल बेसिक से तैयारी कर रहे हो, एकदम शुरू से पढ़ना है, तो कौन कौन सी चीज़ें आपसे शुरू करनी है और कैसे कैसे आप पढ़ो कि आपको सारी चीज़ें समझ में आती रहें। बहुत सारे बच्चों को मैं बता रही हूँ कौन कौन से टॉपिक्स में इशू होता है। देखो, श्रुतियों के टॉपिक में इशू होता है, ये समझ नहीं आती है ना। सारणा चतुष्टयी समझ नहीं आती आप लोगों को, सारणा चतुष्टयी क्या है, है ना। प्राचीन संगीत में सबको दिक्कत होती है, प्राचीन संगीत न समझ आता है न याद होता है। प्राचीन संगीत में अब तमिल भी आ गया और आपका आ, आपके जो मान लो कि प्राचीन संगीत में वैदिक संगीत भी आ गया, ये सारी चीज़ें आ गई है ना। या तमिल के अलावा भी जो आपका भरत के काल का रहा है वो भी नहीं, वो भी समझ नहीं आता है ना। ये हो गया। यहाँ यहाँ आपको दिक्कत आएगी। इसके अलावा आपको दिक्कत आएगी आ, मेल में, रागांग में, है ना, दशविध राग वर्गीकरण में। मैं बता रही हूँ कहाँ कहाँ आपको किस किस टॉपिक में दिक्कत होगी। दशविध राग वर्गीकरण ये नहीं समझ आएगा आपको, है ना। आपको संगीतज्ञों के स्वर समझ नहीं आएंगे, अलग अलग संगीतज्ञों ने कैसे कैसे स्वर माने हैं, उनकी रचना किस हिसाब से की है, ये समझ नहीं आएगा आपको। नहीं, बिल्कुल नहीं। यूपी में म्यूजिक टीचर बनने के लिए कोई भी टेट, कहीं पर भी म्यूजिक टीचर बनने के लिए आपको कोई भी टेट एग्जाम नहीं देना है, केवल बिहार में एस्टेट देना होता है, ठीक है। बाकी जगह नहीं देना है, ना आपको यूपी में देना है, ना आपको दिल्ली में देना है, ना आपको केवीएस एनवीएस में देना है, ना आपको EMRS में देना है, ठीक है। चलो, तो संगीतज्ञों के स्वर हो गए। इसके अलावा आपको दिक्कत कहाँ आएगी? आपको दिक्कत आएगी भरत की चीज़ों को समझने में, भरत को समझने में दिक्कत आएगी। आपको समझ आएंगी दिक्कत मूर्छना में, ठीक है। आपको दिक्कत समझ आएगी आपके आ, आपको दिक्कत कहाँ आएगी? ग्राम में दिक्कत आएगी, ग्राम में दिक्कत आएगी। ये बहुत ऐसे टॉपिक होते हैं कि आपको ना समझ नहीं आता है ना, आपको समझ नहीं आता कि ये सारी चीज़ें पढ़े कैसे, कैसे समझें इनको। सब ऐसे खिचड़ी बन जाती है, खिचड़ी बनने के बाद कुछ क्लियर नहीं होता कि कौन सी चीज़ कहाँ है, कैसे है। तो इसमें से जो ज़रूरी चीज़ें केवल वही निकालनी है। बहुत ज़्यादा गहरे में जाओगे तो तुम लोग इनमें से कुछ भी नहीं समझ पाओगे। ना सारणा चतुष्टयी समझ में आएगी, ना आपको मूर्छना समझ में आएगी, ना श्रुति समझ में आएगी, ना आपको प्राचीन संगीत समझ में आएगा, ना मेल समझ में आएंगे, ना दशविध राग वर्गीकरण समझ में आएगा, ना संगीतज्ञों के स्वर समझ में आएंगे, ना भरत को समझ पाओगे। मतलब ये सारी चीज़ें लगभग लगभग आपको यहाँ पर दिक्कत देंगी, है ना। और सबसे ज़्यादा कठिनाई बालकों की कहाँ होती है? सबसे ज़्यादा कठिनाई होती है रागों का परिचय याद करने में।
है ना, रागों का परिचय सब लोग याद नहीं कर पाते। इसके लिए भी मैं एक जुगाड़ बनाने की कोशिश कर रही हूँ, है ना। बिल्कुल अंकु, बिल्कुल। देखो कहीं भी आप लोगों के लिए वैकेंसी आएगी म्यूजिक में तो मैं आप लोगों को इत्तला करूँगी। देखो EMRS के लिए इत्तला कर रही हूँ, आगे भी करूँगी, काहे चिंता करते हो, ठीक है। रागों के परिचय में सबसे ज़्यादा परेशानी होती है आप लोगों को, सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है कि रागों का परिचय कैसे याद करें। अब इनका गायन समय याद नहीं होता, है ना, इनका वादी संवादी याद नहीं होता, और इनके प्रहर याद नहीं होते, इनके संप्रकृति याद नहीं होते। और सबसे ज़्यादा दिक्कत जो आती है वो किस में आती है कि इन रागों के तुम लोग विशिष्ट शब्द मतलब सांगीतिक स्वर नहीं समझ पाते। अगर आपको स्वर संगति पहचानने को दे दें तो वो तो आप किसी भी तरह से नहीं पहचान सकते हो, यहाँ दिक्कत आती है आपको, ठीक है ना। कहने का मतलब ये कि जितनी भी चीज़ें आप देख रहे हो ये सारी की सारी चीज़ें आप लोगों को दिक्कत करती हैं रागों में। किस किस को दिक्कत करती हैं, जरा हाथ उठाओगी, हमें दिक्कत करती है, है ना। किस किस को दिक्कत करती है ये, जल्दी से बताओ, किस किस को ये दिक्कत करती हैं। अच्छा <laughs> राग को देख करके आप लोगों की नींद गायब हो जाती है ना। राग को देख करके तो ऐसे लगता है कि अब क्या करें, राग को देख के लगता है कि कैसे याद करें, है ना। तो इनको याद करने के तरीके के लिए मैं एक जुगाड़ बना रही हूँ आपके लिए कि आप लोग याद कर पाओ और आसानी से आपको याद भी हो जाए। देखो कितने सारे हाथ उठने शुरू हो गए हैं, कोई बात नहीं है, हाथ जल्दी ही हाथ ये नीचे भी आ जाएंगे, क्योंकि इसी के लिए मैं काम कर रही हूँ, इसी के लिए मैं थोड़ा थोड़ा समय दे रही हूँ। हमारे पास भी समय का अभाव होता है थोड़ा सा, मैं कोशिश करती हूँ आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें, अच्छी से अच्छी चीज़ें ईजाद कर पाऊँ जो आप लोगों तक पहुँचें, लेकिन उसके लिए मुझे थोड़ा समय चाहिए होता है और वो समय निकालना बड़ा मुश्किल होता है कि आप लोगों को पढ़ाऊँ कि आप लोगों के लिए जुगाड़ लगाऊँ। तो जुगाड़ लगाने और पढ़ाने में ही इतना मतलब सब गड्ढमड्ड हो जाता है ना कि क्या ही कहूँ। मैं भी थोड़ी लालची हूँ, मुझे भी थोड़ा लालच आ जाता है। अभी लालच लालच में लगभग मेरे ख्याल से शायद सतासी किताबें हैं जो पिछले एक महीने में मैंने खरीद ली हैं। अब लालच आ रहा है कि इनको पढ़ूँ, जल्दी से जल्दी पढ़ डालूँ। उनको देखकर रोज़ वो किताबें मुझे ऐसे आवाज़ लगाकर बुलाती कि आओ हमें पढ़ लो, है ना। तो वो धीरे धीरे करके उनको भी पढ़ना है, थोड़ा थोड़ा करके। साहित्य की रुचि ऐसी ही होती है भाई, जिस दिन तुम लोगों को लग गई उस दिन तुम्हें भी लगेगा कि नहीं पढ़ना है। एक बार पढ़ने की आदत लग जाए ना तो फिर नहीं छूटती, फिर तो लगता है कि रोज़ कुछ ना कुछ पढ़ो, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखो, रोज़ कुछ ना कुछ अपने दिमाग पर प्रेशर डालकर उसको बेहतर बनाओ, है ना। अच्छा, बहुत बढ़िया। <laughs> राग को देखकर डर लगता है, कोई बात नहीं, ये डर आपका जल्दी ही दूर हो जाएगा। इस डर को दूर करने के लिए मैं चीज़ें थोड़ा सा कोशिश कर रही हूँ कि उसके लिए बेहतर बना पाऊँ। एक अच्छी किताब, थोड़ी ऑथेंटिक और पुरानी किताब है थोड़ी, वो हाथ लगी, एक ग्रंथ है थोड़ा सा, उससे भी कोशिश कर रही हूँ मैं आपके लिए थोड़ा सा और बेहतर बना पाऊँ चीज़ों को। और अगर कोई नई चीज़ आपके लायक है, मैं आपको पढ़ाना चाहती हूँ और पढ़ा सकती हूँ, तो वो सारी की सारी चीज़ें आप लोगों तक बिल्कुल पहुँचाऊँ, उसकी कोशिश मेरी बनी रहती है ना।
अच्छा कार्डबोर्ड पे रख, ये तो बहुत अच्छी चीज़ है मैथिली, बहुत बढ़िया। मिताली अगर तुम ऐसा करती हो तो बहुत अच्छी बात है, है ना। बाकी मैं तो ये कहूँगी कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये है कि तुम लोग गा कर याद करो। मैं बार बार कहती हूँ कि रागों को याद करने का सबसे बेहतर तरीका है गा के याद करो, उनको उनकी स्वर मालिका याद कर लो, उनका परिचय याद कर लो गाकर, तो आसान हो जाएंगी चीज़ें, है कि नहीं। चलिए तो ये हो जाएगी। कैसी लगी आपको आज की क्लास, सबसे पहले तो ये बताओ, मज़ा आया आज की क्लास में कि नहीं? आज की क्लास में लगा कुछ सीखा कि नहीं? हैं, आप लोग रोज़ कहते थे स्ट्रैटेजी बताओ, कैसे पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, लो बता दिया कैसे पढ़ना है, अब पढ़ लेना है ऐसे ही, पढ़ोगे? चलो, तो अगर कोई बालक ऐसा है जो बिल्कुल बेसिक टू एडवांस पढ़ना चाहता है और उसे दोबारा से या तो एस्टेट की तैयारी करनी है, तो एस्टेट का तो न्यू बैच आ गया है फिर से, ठीक है। एस्टेट की अगर कोई बालक तैयारी कर रहा है तो उसके लिए न्यू बैच आ गया है, जनक का नया वेरिएंट आ गया है जिसमें फिर से पूरा पढ़ाऊंगी थ्योरी समेत, ठीक है। और अगर आप तैयारी कर रहे हो BPSC की, तब तो सबसे बेहतर तरीका है, चाहे आप 3.0 की तैयारी कर रहे हो चाहे 4.0 की तैयारी कर रहे हो, आप लोग ज्वाइन करो महापैक अगर आपको ज़रूरत महसूस होती है तो, ठीक है। तो इससे आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाएंगी यहीं से, ठीक है ना। तो अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हो और जुड़ना चाहते हो, कैसे जुड़ सकते हो वो मैं बता देती हूँ। उसके लिए क्या करना होगा, उसके लिए गूगल पर जाना, गूगल पर जाने के बाद सर्च कर लेना अड्डा 24/7, पहला विकल्प आए उस पर क्लिक कर लेना। उसके बाद देखो यहाँ लिखा होगा ऑल कोर्सेज, ठीक है, ऑल कोर्सेज पर क्लिक करना। कल से हम लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करना शुरू करेंगे और मैं सीधा आपको क्वेश्चंस ही कराऊंगी, मतलब घुमा फिरा के सीधा क्वेश्चन पेपर कराऊंगी, ठीक है। हाँ चलो देखो, तो स्टेट एग्जाम पे जाना, उसके बाद में बिहार पर जाना, और फिर देखो अगर आपको शिक्षक भर्ती की तैयारी करनी है तो एस्टेट पेपर 1 पर क्लियर क्लिक कर लेना। ये देखो ये लिखा हुआ शिक्षक भर्ती महापैक, इसमें TRE 3.0, 4.0, एस्टेट पार्ट 1 पार्ट 2 दोनों, हेडमास्टर, बीएड, डीएलएड सारी चीज़ें हैं, ठीक है। इसमें सबसे पहले 12 महीने पर क्लिक करना, क्योंकि ऑफर तो अब ख़त्म हो गया है, लेकिन ये है कि अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हो तो it's a very good thing आपके लिए। आपको सारी लाइव क्लासेस मिल जाएंगी अलग अलग कोर्सेज की। बच्चे लाइव क्लास के लिए ही ज़्यादा मरते हैं, है ना, है ना। तो क्या करना है, एंटर कूपन कोड पे जाना है, उसके बाद Y740 अप्लाई करना है। ये 2023 का दिख रहा है, लगभग 1900 कुछ का पड़ जाएगा अगर आप कॉइन इस्तेमाल करते हो। कैसे करोगे कॉइन इस्तेमाल, मैं वो भी बता दूं। कॉइन इस्तेमाल करने के लिए आपको क्या करना होगा, अड्डा 24/7 का ऐप डाउनलोड करना होगा, ठीक है। ये ऐप डाउनलोड करना प्ले स्टोर से, वहाँ पर सेम प्रोसेस करना, बस वहाँ कॉइन का ऑप्शन आएगा वो लगाना, साथ में Y740 ये लगा लेना। दोनों लगाओगे तो 80% का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए, बिल्कुल भी नहीं पूनम, बिल्कुल भी नहीं। EMRS की बालक किसी भी स्टेट में हो एक ही तरीका है, ठीक है, अलग अलग कोई तरीका नहीं है, ठीक है। तो ये हो जाएगा। और अगर आपको लगता है कि नहीं आप एस्टेट की तैयारी भी करना चाहते हो तो देखो एस्टेट के लिए नया बैच आ गया है, ठीक है। एस्टेट के लिए एस्टेट पेपर 1 पर क्लिक, क्लिक करना और यहाँ दिखाई देगा आपको, एक मिनट, व्यू ऑल पर जाना, व्यू ऑल पर जाने के बाद थोड़ा नीचे नीचे स्क्रॉल करना और यहाँ दिखाई देगा आपको जनक 3.0, पार्ट वन पार्ट टू दोनों के लिए है ये। इस पर क्लिक करना और सबसे बड़ी बात, इसमें आपको काफ़ी अच्छा खासा ऑफर मिल जाएगा, ठीक है। छः महीने की वैलिडिटी होगी इसकी भी। इसमें आप लोगों को सारी चीज़ें मैं पढ़ाऊंगी लाइव के बाद, प्लस फिर आप इसको रिकॉर्डेड देख सकते हो। कुल छः महीने में लाइव जब तक चलेगा लाइव, फिर उसके बाद आप लोग महापैक सॉरी महापैक करी हूँ, फिर उसके बाद आप उसको रिकॉर्डेड भी देख सकते हो, ठीक है। कैसे? बाय नाउ के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद ये उन बच्चों के लिए जो एस्टेट की तैयारी बिल्कुल शुरू से करना चाहते हैं और लाइव देखना चाहते हैं क्लासेस को, ठीक है। एंटर कूपन कोड पे क्लिक करना, यहाँ वाई सात सौ चालीस अप्लाई कर लेना। ये अट्ठारह सौ उनतालीस में दिख रहा है। अगर आपको और कम में चाहिए लाइव क्लासेस तो क्या करोगे, तो उसके लिए आप जाओगे ऐप पर, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन का ऐप, ठीक है। ऐप से आ, अगर आप इसको करते हो तो ये लगभग सत्रह सौ उनसठ रुपये में आपको मिल सकता है लाइव प्लस रिकॉर्डेड बैच, वही मैंने बताया कॉइन यूज़ करके, ठीक है। चलिए हम लोग मिलेंगे कल अपने नियत नियत समय पर, सुबह नौ बजे आना मत भूलना। हिंदी की क्लासेस चल रही हैं, वहाँ से आपकी हिंदी धीरे धीरे करके मैं पूरी तैयार करा दूंगी। भले ही वो बी एड डी एल एड की क्लास है, लेकिन वहाँ मैं आपको सारे टॉपिक जनरल पढ़ाने वाली हूँ, तो वहाँ से ही आपका सारा हिंदी का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि आपका जनरल पेपर में लैंग्वेज पेपर तैयार हो जाएगा। आना चाहते हो तो सुबह यूट्यूब पर नौ बजे तैयार रहना, नौ बजे ही मैं आपको वहाँ पर मिलूंगी। तब तक के लिए आप सभी लोगों को शुभ रात्रि।